हेलो गाइज गुड मॉर्निंग कैसे हो आई होप अच्छे ही होंगे आज तो बहुत ज्यादा ठंड है वही जन्वरी का मैना चल रहा है तो ठंड तो होनी नेश्ची थी तो आज बनाएंगे गाजर पाक क्योंकि ठंड में गाजर पाक के बगेर काम नहीं चलेगा और सर्दी में ही जो खाएंगे वो कुछ फाइदा कर सकता है लग सकता है तो आप भी ठंड ज्यादा है कुछ कर नहीं सकते गर में तो बैठके गाजर पाक बना लेजिए और अच्छे से सर्दी गम्मा जा लेजिए यह लेगी हमने पांच किलो गाजर और आज बनाएंगे गाजर का हलुआ या फिर गाजर पाक भी कर सकते हो इनको हमने चील लिया है अब बोस करके इनको कदुकश कर लेंगे अब हमने गाजर को कर लिया कदुकश यह लेखी हमने कर दिया पांस किलो गाजर को कर, कदुकश और आप रखते हैं दूद, गाजर कर लिया है अब दूद रख दिया गाजर गरम होने के बाद इसमें डाल देते हैं गाजर काफी दूद ले लिया है ताकि इसमें मावे की जरूरत नहीं पड़े और दूद को गरम करके इसमें गाजर डाल देते हैं जैसे दूद जलेगा और इसमें से मावा निकलेगा तब तक गाजर भी पक करके तयार हो जाएगी इसको अलग से पकाने की जरूरत नहीं है दूद में ही पक जाएगी यह देखी दूद हमारा कम हो गया है मावा निकल गया है अब इस गाजर को पकाने के लिए अपने हिसाब से इसमें घी डाल देते हैं जैसे आपको जरूरत है हमने तो इसमेंодар घी डाल था अब इस गाजर अच्छे से पक जाएगे पंस किलो गाजर में हमने लिया दस किलो दूट आधा किलो घी और तेड़ किलो सिन अब चिनी डाल देते हैं, तो ज़्यादा मिठा हो जाएगा, और अगर आपको ज़्यादा मिठा चाहिए तो आधा किलो और भी डाल सकते हैं, यह देखिए हमारा गाजर पाग बन के तयार हो गया, कितना अच्छा कलर आया है, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी हो तो प्लीज लाइक किजिए, शेयर किजिए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाई बाई